हेलो फ्रेंड्स वेलकम माई यूट्यूब चैनल मैं तूबा और आप देख रहे हैं किचिन विद तूबा यूट्यूब चैनल अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लगती हैं तो जो लाव सब्सक्राइब का बटने इसे दबाएं और जो बराबर में बैल आइकन का बटने इसे दबाने से मेरी वीडियोज की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आज मैं बनाने जा रहे हूँ कीमे की गोली उसके लिए मैंने 900 g कीमा लिया है एक टेबिल स्पून मैंने चाट मसाला लिया है एक टे-श्पून साबू धनिया लिया है नमक अपने टेस्ग के अकॉरडिंग एक टेश्पून मैंने मिर्चे लियेए हरा धनिया बारी काट लिया है दो हरी मिशली उन्हें भी इस तरीके से काट लिया है एक मीडियम साइस प्याज लिये और मैंने जीरे को और मेती को भून के अच्छी तरीके से पीछ लिया है एक टेबिल स्पून लिया है इसे और मैंने गरम मसाला एक टीज स्पून तरह लॉक्त सब्सक्राइब उसका और मेरों ततरह भी तकीव उसका पमेंकोट करें?. कशे को पमाटम करतें कम पमेंकोट कष़े है। तोड़े देर के लिए और पांच मिनट बाद हम इसमें बेसन डालेंगे मैंने एक कटोरी बेसन लिया है उसको भी इसमें डालना है मिक्स करना है यह देखिए इस तरीके से इसमें मिलाना है मिक्स करना है और अच्छे से इसमें मिलाना है इस तरीके से यह देखिए अच्छे इसे इसमें से हटाना है और इसमें से इसे मिलाना है कीमे के साथ यह देखे सब अच्छे से मिल चुका है अब हमें इसकी गोली बनानी है और हमने इसे 10 मिल तक फिर रखना है बेसन लगा के अब मैंने तेल लिया है तेल को अच्छे से कर लिया है गरम और मैं गोली बनाना स्टार्ट करती हूँ देखें, इस तरीके से आपको गोली बनानी है जिसे मैं बना रही है और हमें यह ज़ादा बड़ी नहीं देनी है बहुत छोटी छोटी बनानी है क्योंकि एक आप बड़ी बनाएंगे तो वो अंदर से फ्राइ नहीं होगे आपको एक और बना के दिखाती हूं यह देखे इस तरीके से लेना है बहुत थोड़ा सा यह देखे ज़ाद होगे तो मैं थोड़ा कम कर दिया क्योंकि हमें एफ चोटी बनानी है ज़ादा बड़ी बनाएंगे तो फ्राई नहीं होगी यह देखे इस तरीके से बनानी है यह देखे बनके तयार हो चुके है सारी इसी तरीके से बनानी है देखे फ्रेंड सारी बनके तयार हो चुके है आपको भी इसी तरीके से बनानी है चोटी चोटी और यह सब तयार हो चुके है और आप हम इसको करेंगे फ्राई देखिए फ्रेंड मैंने तेल जादा इसे लिए लिया है क्योंकि जो हम गोली बनाएंगे वो अच्छे से टी फ्राई होनी चाहिए और अब मैं सारी गोलीों को इसमें डाल दूँगी आपको इसी तरीके से डाल लिए और अराम याम से डालना जादा बढ़ूशनी को सरी गोली डाल बेद है यह देखिए सब डल चुक यह और अच्छे से आपको इसे फ्राई करने अब पहले लो फी पहले हाई फुलीम करके आप इसे खूड़े देर वेलो कश्री देर देके यह देखिए इस तरीगे से करनी है आपको बीच बीच में आपको से चेक करना है जले न यह देखिए इस तरीगे से और इसमें फ्लेम को कर दिया है लो क्योंकि अब हमें इसे लो करके फ्राई करनी है ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएं क्रिस्पी हो जाए और बहुत ही अच्छी लगें ये हो चुकी है अभी हलका सा और करना है हमें तैयार हो चुकी है मैं इन्हें निकाल लूँगी और देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है कितना अच्छा सा इस पर कलर आया है ये देखिए नहीं मैं आपको और दिखाती हूँ इसको पास से ये देखिए कितना अच्छा सा इस पर कलर आया है ये देख पड़िया कितनी जबरदस कितनी अच्छी लग रही है कलर कितना अच्छा आया है ये देखिए पास से कितना अच्छा लग रहा है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा ये बहुत ही टेस्टी लगती है ये देखिए चटनी के साथ खाएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा और आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा इंशाला बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको बहुत पसंद आएगी मैं इसे खा कर दिखाती हूँ तोड़ के दिखाती हूँ अंदर से कैसी लग रही है यह देखिए यह देखिए मैं इसे खा कर दिखाती हूँ यह बहुत ही टेस्टी है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हूँ तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, थेंक यू